Dear Students, I am Shelley, your Maths Teacher. आज हम पढ़ने जा रहे हैं, topic is number. Clear? हमारा आज का topic है number. तो student numbers को समझने के लिए हमें समझना होगा, इसका numbers का दूसरा नेम है integer. तो हमें समझना होगा integers के बारे में. फिर integers के अंदर कौन-कौन से पार आता हैं, उसके बाद जो आपके topics है, अब आने वाली बुक के अंदर जो चैप्टर आने वाला उसका ये basic concept है clear तो आज मैं आपको आपके बुक भी दिखाऊंगी और उसके बेस पर हम ये understand भी करेंगे so students first of all integers क्या होते हैं मैं आपको बताना चाहूंगी वैसे आपने previous class में 1, 2, 3, counting बहुत पढ़ ली है clear लेकिन अब हम समझ रहे कि integers का main meaning क्या होते हैं यहां पर मैंने एक definition लिख Own Number and Negative Number it means कि integers के पास Own Number होते हैं और Negative Number होते हैं उसके लिए हमें समझना पड़ेगा क्या बלא है मैंने Own Number and Negative Number clear तो उसके लिए दो हम आपको समझना पड़ेगा कि Home Number क्या होता है हमें भी पता होना चाहिए कि all number negative number क्या होते हैं जो number 0 से start होते हैं 0, 1, 2 और positive वाली side पर जाते हैं 0, 1, 2, 3 और बड़े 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 number बनते जाते हैं फिर उसके बाद 4, 5, similarly 6, 7 and so on 8, 9, 10, 11, 12 and so on ये numbers क्या होते हैं हमारे पास all number होते हैं clear ये positive number होते हैं आगे sign plus का होते हैं clear plus sign वाले होते हैं ये सारी अगर कुछ ना नज़रा है विजो plus sign वाले हैं उसके बाद हमारे पास आते हैं negative number तो हमें ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि negative number क्या होते हैं उनके पास negative sign होते हैं जैसे minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 and similarly all negative number अब यहां से तो देखो zero सी start होते हैं आगे तक जाते हैं तो number बड़े होते हैं लेकिन अगर negative के अंदर क्या होता है कि जैसे हम आगे की जाते हैं तो number क्या होते जाते हैं smaller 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 छोटी छोटे छोटे होते जाते हैं ये हमारा concept तब clear होगा जब हम आगे number line जातर पढ़ेंगे, clear? अभी तक के लिए हमारा ये main topic है, ये इसका हमने पढ़ लिया, कि negative number क्या होते हैं, one number क्या होते हैं, पूरा chapter इन numbers के उपर बेस्ट है, इन indices के उपर बेस्ट है, उसके बाद आता है one digit, इन में से जो single-single होते हैं, single यानि जैसे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, या फिर उनका opposite sign ले लें, तो ये सारे क्या होते हैं, one digit number होते हैं, 10 होगा one digit, बताएं, 10 होगा या नहीं, यहाँ पर देखो, 10 लिखते हैं, 10 के अंदर कितने digit होगे, count with me, one, two, तो यह क्या होगे, two digit number होगे, clear, तो two digit number होगे, one, two, single तो नहीं होगे, अकेला तो नहीं होगे, जो पूरे अकेले होते हैं, पूरे वर्ल्ड के अंदर, single number होते हैं, वो one digit number होते हैं, जो two places, अब नॉर्माली अगर हम mathematical language में बात करें, जो one's position पर जाते हैं, जैसे इनकी only one's position है, तो वो क्या होगी, one digit, जिनके पास one's or ten's, दोनों position होते हैं, वो होते हैं, two digit, और जिनके पास three positions होते हैं, one's, ten's, hundred, तो वो होगी, three digit, आपके description box में, मैं लिंक पर डाल दूँगी, मैंने पूरा एक्स्प्लेइन किए, कि one's, ten's, hundred, क्या होता है, तो उस वीडियो में आप अच्छे से जाके समझ सकते हैं, clear, तो three digit क्या होगा, zero, one, मतलब one's, ten's, hundred, ये इस टाइप से, जिसके अंदर three तक जाते हैं, हम three periods तक जाते हैं, clear, ये आपकी बूक है, और इसका first chapter है, large number, look at, look at this properly, large number, okay, so student, in this chapter, अब हम पढ़ने जा रहे हैं, four digit के बारे में, so four digit को read करने के लिए, हमें ये बता होना चाहिए, four digit number, जैसे अभी हमने बढ़ा, one digit, two digit, three digit, similarly, four digit में क्या होगा, four digit है, say yes or no, है ये नहीं, count with me, one, two, three, no, ये तो three digit number है, yes, दुबारा रिकॉल करो, one, two, three, अपी भी बता हो, ये तो three digit हैं, four digit है, three digit, yes, लेकिन जैसी मैंने इसके आपकी क्या लगा दिया, nine, अब count करो, one, two, three, four, yes, this is four digit number, clear, so student, this is four digit number, अब इसी तरीके से हमें, अब जैसे हमने, tens, ones, hundred के बारे में, सारा रिट कर लिया है, तो अब हमने क्या करना है, उसमें एक मैंने बताया था, कि हम right to left जाते हैं, right to left, ये हमारा main point है, right to left, तो अब किया आपके पास एक question है, आपको मैं जो बाक्षीट हूँगे, उसमें ये questions आएंगे, हमने ये चीज़ रीट करनी है, clear, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले box count करना है, so count with me, हम right, right से left के तरफ जाएंगे, यानि, इस direction में जाएंगे, यहां से start होगे, यह हमारा starting point है, और इस direction में हम आएंगे, so first of all, हमारे पास यह shape है, squares हैं, small squares है, आप इसको count करके बताएंगे, यह कितने हैं, so count with me, okay, one, two, three, four, five, six, seven, yes, so right here, seven, और seven ही dot, आप यहां पर बनाएंगे मेरे साथ, इसे अब एकस पर आगे करेंगे, अब यह rectangle shape slides, count with me, one, two, three, yes, so right here, three, अब मेरे पास यह squares हैं दो, तो अब यह square count करेंगे, how many squares are there, one, two, तो यहां पर हम लिख देंगे, two, clear, and next one, यह cube की shape होती है, clear, तो अब इधर यहां पर how many cubes are there, count with me, one, two, three, four, so right here, four, अब मैंने आपको वहाँ पर बताया था, कि मेरे को यह place value पर, अब आप इसको table में भी बता सकते हो, clear, जो आपके मैंने once, ten, hundred वाली table बताई थी, उसमें भी आप यह show कर सकते हो, आप सिमिलर ले यहां, यह मेरे कौन सी position थी, once, और यह, tens, और यह, hundred, और यह, ten hundred, clear, तो यह होई ten hundred, तो अब हम यहां पर once पर position, once पर कितने digit, कौन सा digit number दिखा हुए, seven, yes, तो यहां पर हम कितने dot लगादेंगे, one digit, one dot, two, three, four, five, six, seven, yes, आप भी अपने note book पर लगाद, seven digit, similarly अब three, कौन सी position है, tens, और यहां पर भी क्या है, tens, तो अब यहां पर कितने dot लगाएंगे हम, three, yes, one, two, three, okay, अब similarly हमने यहां पर समझ रहे, next hundred की position पर कौन है, two, so right here, how many dots are there, two, one, two, और next ten, hundred, तो ten की position पर कौन है, four, तो ten hundred की position पर अब क्या कर देंगे, one, two, three, four, four dot लगा देंगे, अब शुर्ण यह चीज़ करने का मीनिंग क्या था, हमें बहुत समझ रहे हैं, यानि हमें, इसकी position मिलगी, हम इसे recall कर सकते हैं, बहुत सकते हैं, four thousand, four thousand, two hundred, thirty seven, clear, four thousand, two hundred, thirty seven, अगें देखें यहापर, four thousand, कितने डिज़ लगा थी यह आपर, four, four thousand, hundred की position पर how many डिज़ आदेंगे, two, two hundred, ten's के position पर how many डिज़ आदेंगे, three, three means thirty, at the position of ten's, और how many डिज़ आदेंगे, on one's position, seven, यह complete हो गया, four thousand, two hundred, thirty seven, clear,